हमारी जिन्दगी में हम ऐसे कई टर्म्स को रोजाना सुनते हैं जिन के बारे में पूरी जानकारी भी नहीं होती है बस सुनी सुनाई बातों को हम बोलते हैं, लेकिन इनके बीच का सही फर्क पता नहीं होता है ऐसे में कई बार हमें इसका खाम्याजा भी भुगतना पड़ जाता है चलिए, आपको आज पहनावे से जुड़े ऐसे ही दो टर्म्स के बीच का फर्क समझाते हैं अगर सफर करने के लिहाज से हमें होटल, मोटल, रिसॉर्ट का फर्क नहीं पता होता या फिर ट्रेन के सफर में बोगी और कोच के बारे में बीच अंतर हम नहीं जानते तो ऐसे ही कुछ पहनावे भी हैं, जिन्हें हम एक ही समझते हैं, लेकिन हैं वो अलग-अलग ऐसा ही सर्दियों में पहना जाने वाला एक कॉमन ड्रेस है, कोट और बलेजर क्या आपको पता है कि इनके बीच क्या फर्क है, अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए, ताकि आपको कहीं शर्मिंदा नहोना पड़े पर लोगों ने पूछा कि कोट और बलेजर के बीच क्या फर्क होता है सवाल के जवाब में कई यूजर्स ने इसका फर्क समझाने की कोशिश की इसमें जो पॉइंट सामने आए उससे ये पता चला कि कोट और बलेजर के बीच बेसिक अंतर ये है कि कोट एक सूट का हिस्सा होता है, जिसमें पैंट भी शामिल होता है वहीं बलेजर अलग से खरीदा जाता है और इसे किसी भी जीन्स या पैंट के साथ मैच किया जा सकता है इसे आपचारिक और अनापचारिक दोनों जगहों पर पहना जा सकता है कोट सूट के साथ पहना जाता है और इसे ज्यादा अपचारिक पहनावा माना जाता है कोट आम तोर पर गहरे रंग के ही होते हैं जबकि बलेजर का रंग हलका भी हो सकता है कोट को आम तोर पर टेरिकॉट और वूलेंड टेक्स्टाइल में बनाया जाता है जबकि ब्लेजर किसी भी फैबरिक का बन सकता है ये लिनीन, कॉटन या कॉडरा का भी बनता है वीडियो अच्छे लिगी तो वीडियो को लाइक किज़ेगा अचानल को सब्सक्राइब किज़ेगा